Function calling itself, recursion इसको बोलते हैं जनरली। मतलब फंक्शन जो होता है ना वो खुद को ही कॉल करता है। अब फंक्शन किसको बोलते हैं? जैसे मैंने लिख दिया एफ वन, इसके आगे दो ब्रैकेट्स, करली ब्रैकेट्स, ये फंक्शन है। आप कोई भी नाम का फंक्शन बना सकते हो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ध्यान रखना मेन फंक्शन जरूर बनाना। क्यों मेन फंक्शन बनाना? कंपाइलर को सिखाया गया है सिर्फ मेन के अंदर की लाइंस को चलाओ, तो मेन के अंदर जो लिखोगे वही चलेगा। अगर आपने लिख दिया एफ वन को कॉल करो, तब जाके इसके अंदर का कोड चलेगा। लेकिन अगर आपने अपने प्रोग्राम में यहाँ लिखा हुआ है प्रिंटफ हेलो और आप इस प्रोग्राम को रन करोगे, इस इतने बड़े प्रोग्राम को कुछ नहीं प्रिंट होगा। कंपाइलर को सिखाया गया है सिर्फ मेन के अंदर की लाइंस को चलाओ, और मेन के अंदर क्या लाइंस लिखी हुई है देख लो, कुछ नहीं तो कुछ नहीं होगा। अगर आपने यहाँ लिखा होता प्रिंटफ और यहाँ लिखा होता बाय, तो जानते हो क्या प्रिंट होता? बाय, बस। लेकिन अगर आपने लिखा होता एफ वन, तो पहले बाय प्रिंट होता, फिर कंपाइलर एफ वन का मीनिंग ढूंढने ऊपर जाता, सारी लाइन चलाता, हेलो को प्रिंट कराता, अपनी जगह पे आता, फिर से एफ वन लिख दिए, फिर ऊपर जाएगा, लाइन चलाएगा, फिर अपनी जगह पे आएगा। जब कॉल करोगे तो चलेगा, नहीं कॉल करोगे तो नहीं चलेगा। फंक्शन का ये मतलब होता है। तो आप फंक्शन को कॉल कर सकते हो जब चाहो तब। यही चीज है फंक्शन की। अब आगे और कुछ समझते हैं। जैसे फंक्शन को बनाया आपने, ये फंक्शन का नाम फन वन रखो तो भी चलेगा, लेकिन आपने फन वन रखा है अगर, तो आपको यहाँ पे कॉल करते समय भी फन वन ही लिखना पड़ेगा। कंपाइलर इसका मीनिंग ढूंढने ऊपर जाएगा और सारी लाइन चलाएगा। एक साथ एक प्रोग्राम में कितने भी फंक्शन बना सकते हो, लेकिन मेन फंक्शन बनाना मत भूलना। मेन फंक्शन ही सबसे इंपॉर्टेंट है, मेन के अंदर का कोड ही हमेशा चलता है। मतलब अगर मैं आपको कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर दिखाऊं, इसके अंदर दिखाता हूं आपको कैसे फंक्शन को यूज करो। यहाँ पे एक ऑप्शन है <clears throat> empty file, file save as, और उसके बाद इसका मैं नाम रखता हूं, मैं अपने उसी फोल्डर में रखूंगा जहां मैं अपने सारे प्रोग्राम सेव कर रहा हूं, डी ड्राइव में। उसके बाद इसे रखूंगा, चलो मैं में रख, और इसका नाम रख देता हूं functions dot C. C extension क्यों दे रहा हूं? क्योंकि सी के प्रोग्राम करोगे तो सी ही देना पड़ेगा। मेन से प्रोग्राम हमेशा शुरू होता है, तो इतना सिंटैक्स तो कॉमन है, ये आपको भी पता है। बस अब अगर आपने ऊपर लिखा, हाँ, अभी संडे को मैंने स्टोरेज क्लासेस पढ़ाया था, याद होगा आपको। स्टोरेज क्लासेस चार आ, उसमें मेंबर्स थे उसके, जिसमें एक था ऑटो, दूसरा था रजिस्टर, फिर एक था एक्सटर्न और एक था स्टैटिक। चार कीवर्ड बताए थे, तुम थे संडे को?
लेट ज्वाइन मतलब कितना लेट हो गए, मतलब तीसरा लास्ट वाला चल रहा था क्या? मतलब लास्ट के दस मिनट जब बचे थे तब एक्सटर्न। अभी देखो एक फंक्शन बना रहा हूं फन वन नाम का, बन गया। अब देखो इसे कॉल करने के लिए क्या लिखोगे, फन वन फंक्शन कॉल किया गया, इसके अंदर की लाइन तुरंत चलेगी। <clears throat> इसके अंदर क्या लाइन है, प्रिंटफ, और यहाँ लिख देता हूँ बाय। देखिए रन करूँ इसे, आपको क्या लगता है इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूं तो आउटपुट स्क्रीन पे क्या प्रिंट होगा अगर ऐसा प्रोग्राम है तो? बोलो, पहले बाय होगा या फिर पहले हाय, मैं ये जानना चाहता हूं।
बाय होगा।
पहले बाय, क्योंकि पहला क्या है, फन वन। कंपाइलर इसका मीनिंग ढूंढने ऊपर जाएगा, बाय चलाएगा, अपनी जगह पे आएगा, फिर अगली लाइन पढ़ेगा और फिर हाई प्रिंट करेगा। मतलब पहले बाय फिर हाई। अगर यही चीज मैं पहले लिखता तो पहले हाई और फिर बाय चलता, क्योंकि पहली लाइन तो आपकी ये है, ये चल गई। कंपाइलर फन वन का मीनिंग ढूंढने ऊपर जाएगा। फंक्शन के अंदर तो आप कितनी भी लाइन लिख सकते हो, प्रिंटफ लिखा बाय, प्रिंटफ लिखा हेलो, आपको जो मन करे वो लिख सकते हो, कोई भी इशू नहीं है उससे। ये देखो लिखा मैंने, एफ नाइन दबा दिया, ये देखो हाय बाय हेलो प्रिंट हो रहा है। कैसे? आप बोलोगे हाय प्रिंट हुआ, ठीक है, फन वन का मीनिंग ढूंढने ऊपर गया, बाय हेलो प्रिंट हुआ, प्रोग्राम खत्म। अगर आपने एक बार और फंक्शन को कॉल किया होता, ये लो कर लिया, अभी क्या प्रिंट होगा कोई बता सकता है? पहले कंपाइलर फन वन का मीनिंग ढूंढने ऊपर जाएगा, बाय हेलो प्रिंट होगा, फिर हाई प्रिंट होगा, फिर फन वन का मीनिंग ढूंढने ऊपर जाएगा, फिर बाय हेलो प्रिंट होगा। मैं एक बात और बता दूं, अगर आपने एक फंक्शन और बनाया फन टू, उसको भी कॉल किया जा सकता है। जैसे एक लाइन चलो उसमें डाल देता हूं, डाल दिया, एक लाइन ऊपर एक लाइन नीचे, <clears throat> फन टू। अब आपने फन वन लिखा है, आप चाहो तो फन टू भी लिख। अब क्या प्रिंट होगा अगर मैं इस प्रोग्राम को रन कराऊं तो? बोलो, आराम से देख लो, सोच समझ के बताना, ये आपके सामने पूरा प्रोग्राम। क्या लगता है तुम बोलो? तुम बोल रहे हो पहले फन टू चलेगा इसलिए हेलो प्रिंट होगा, फिर तुम बोल रहे हो फिर हाय, उसके बाद फिर तुम बोल रहे हो फिर फन टू चलेगा, हेलो प्रिंट होगा, फिर तुम बोल रहे हो फन वन चलेगा और फिर बाय। सही जवाब है, यही प्रिंट होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन एक फंक्शन के अंदर ऐसा अगर लिख, अब क्या प्रिंट होगा आराम से सोच समझ के बताना। और कोई? तुम बोल रहे हो हेलो बाय हेलो, ओके। और कोई? फन टू का मीनिंग ढूंढने कंपाइलर ऊपर आएगा, कहाँ है? इधर है, फन टू फंक्शन इधर बना हुआ है, हेलो चलाएगा, ठीक है, फिर अपनी जगह पे आएगा। फन वन का मीनिंग ढूंढने फिर ऊपर जाएगा, बाय चलाएगा, फिर लिखा है फन टू को भी चलाओ, तो ये जाएगा फन टू को चलाने, हेलो चलाएगा, फिर अपनी जगह पे आएगा, इसके नीचे कुछ नहीं तो इधर से फिर इधर आएगा।
समझ रहे हो? देख लो सीक्वेंस कैसा है। आपने सबसे पहले क्या किया है वो देखो। आपको अगर <clears throat> फन टू का मीनिंग कंपाइलर आया कहाँ से, ये देखो उसकी स्टेप, यहाँ से एक दो तीन इधर आया, फन टू का मीनिंग ढूँढने गया यहाँ पे, फन टू फंक्शन इधर बना हुआ है, फिर हेलो प्रिंट हुआ, लिख देता हूँ आउटपुट स्क्रीन पे हेलो हुआ। जब ये प्रोग्राम चल के हो गया तो फिर ये वापिस से अपनी जगह पे आया इधर, फिर लिखा फन वन, फन वन का मीनिंग ढूँढने ये गया ऊपर, फिर इसको क्या मिला बाय, तो बाय प्रिंट हुआ। फिर लिखा फन टू, तो ये फिर इधर आ गया, हेलो प्रिंट किया और फिर अपनी उस जगह पे गया, इसके नीचे कुछ नहीं था, अब यहाँ से वापिस से वो इधर आ गया, ऐसे चला, मतलब जहाँ से कॉल हुआ वो जाके चला के वापिस से वहीं आता है। मुझे ये बोलना है आपसे। अभी आप बताना, अब बताओ, रुको, देख लो इस प्रोग्राम को आराम से देखो, समझो। हर फंक्शन के पहले वॉइड लिखना चाहिए, लिख देता हूँ। ये भी फंक्शन है, फन वन बना रहे हो ना आप, वॉइड लिखो ना, फिर यहाँ पे भी वॉइड लिखना चाहिए, लिख दिया बस। हाँ मेन के पहले तो वॉइड लिखा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस हो गया। अब आप बताओ इस प्रोग्राम को रन करूं तो क्या प्रिंट होगा? तुम बोल रहे हो ए बी सी डी, ठीक है, ऐसा आपका जवाब है। और कोई सोच लो।
A B C D B.
A B C D,
B.
यही वाला, ठीक है। और कोई? सेम सेम, ओके, देखते हैं अभी। सबसे पहले कंपाइलर आएगा यहाँ पे फन वन, इसका मीनिंग ढूँढने ऊपर गया, ए को प्रिंट इधर आएगा। लेकिन एक बात और बताता हूँ, जब आप ये सब हटा रहा हूँ, ये भी हटा रहा हूँ, फंक्शन को कॉल करते समय आप वापस से उसी फंक्शन का नाम लिखते हो। आप मुझे बताओ इस प्रोग्राम को रन करने पे क्या प्रिंट होगा, थोड़ा सोच समझ के बता। तुम बोल रहे हो डबल है, इसका सुन के पूछ रहा हूँ, मतलब ऐसा कुछ नहीं, आपका भी डबल है, ओके। और तुम्हें क्या लगता है कंपाइलर जब पढ़ेगा कहाँ आया वो? आया फन वन, चला गया ऊपर, क्या प्रिंट करेगा? ए। फिर देखेगा फन वन मतलब खुद को ही चलाना, फिर आया इधर, फिर अंदर आया, फिर ए, फिर आया, अरे खुद को ही चलाना, फिर इधर, फिर अंदर आया, फिर ए, फिर देखा अरे फन वन मतलब खुद को ही चलाना, फिर इधर आया, फिर ए, फिर ए। ये इनफाइनाइट टाइम तक ए चलता रहेगा, जो कभी खत्म नहीं हो सकता, क्योंकि फंक्शन खुद को कॉल कर रहा है, फंक्शन अपने आप को ही कॉल कर ले रहा है बार बार। समझ रहे हो बात को? देखते हैं ऐसा भी होता है क्या। हाँ, अगर इस प्रोग्राम को रन कराया जाए तो आप खुद देख सकते हो ये चलता रहेगा, कभी रुकेगा नहीं। आपको लग रहा है रुका हुआ है, रुका नहीं है ये।
ये यहाँ पे खत्म हो गया डायरेक्ट, कुछ मिला नहीं इसलिए वो खत्म हुआ। इतनी बार चला होगा वो इतने स्पीड में। तो मुझे आपसे बोलना है कि फंक्शन खुद को कॉल करता है, चलता है, फिर खुद को कॉल किया, फिर खुद को कॉल करोगे तो वही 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 कोड चलने वाला है। इसको recursion बोलते हैं। जब function calling itself, when function calling itself, <clears throat> उसको ही recursion. Recursion is the process in which function calling itself, बस यही तो है, उसकी डेफिनेशन भी यही है। लेकिन इसका फायदा क्या है जानते हो? बहुत फायदा है। आप मुझे एक बात बताओ, क्या आप factorial का मतलब जानते हो? Factorial का देखो कौन जानता है। फाइव Factorial मतलब क्या? तुम बोलो इंटू जीरो, मतलब तुम बोल रहे हो five into four into three into two into one into zero, ऐसा है क्या? जीरो नहीं है ऐसा? हाँ ये सही है। जीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो होने वाला है। हाँ ये हमने स्कूल में पढ़ा है, आपने पढ़ा है कि नहीं? था सातवीं आठवीं में कभी तो रहा होगा। तुम्हें था स्कूल में Factorial? नहीं था? नहीं था। हो सकता है किसी स्कूल में ना हो, अभी मुझे नहीं पता, अभी सबका बोर्ड अलग अलग हो सकता है। बताओ क्या है Factorial का मतलब? है फाइव Factorial मतलब five into four into three into two into one, six factorial six into five into four into three into जो रिजल्ट आए, three factorial three into two into one, उसके पीछे के नंबर्स का multiplication. Five into four twenty, twenty into three sixty, sixty into two one twenty. Six factorial आएगा six into five into four into three into two into one, ये तो सेवन ट्वेंटी आ जाएगा। Six into five thirty, thirty into four one twenty, one twenty into three three sixty, three sixty into two seven twenty. Three factorial three into two into one six. देखे कितना जल्दी नंबर बदला, छह के बाद डायरेक्ट एक सौ बीस हो रहा है, मतलब बीच में चार भी होगा। चार का क्या है? Four into three into two into one, twenty four होगा शायद। छह के बाद ट्वेंटी फोर हुआ, ट्वेंटी फोर के बाद डायरेक्ट एक सौ बीस हुआ, एक सौ बीस के बाद डायरेक्ट सात सौ बीस हुआ, फिर सात सौ बीस के बाद और बढ़ेगा क्योंकि सात इंटू छह इंटू पांच इंटू करोगे सात का Factorial. दस का कितना Factorial होता है जानते हो? छत्तीस लाख कुछ तो होता है, दस हजार नहीं छत्तीस लाख। दिखा दूं, दस इंटू नौ इंटू आठ इंटू सात इंटू छह करोगे तो होगा ही। एक फंक्शन होता है पाइथन में import math, math dot factorial, किसका Factorial? ये पाइथन में सिर्फ दिखा रहा हूं आपको, यहाँ पे रेडीमेड है, अपने को इधर प्रोग्राम बनाना है, इधर रेडीमेड है। Factorial किसका चाहिए मुझे? दस का, छत्तीस लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ। नहीं मुझे छह का देखना है, सात सौ बीस है क्या? हाँ।
अब आप समझ चुके होगे। नहीं मुझे पांच का देखना है, नहीं मुझे पचास का देखना है। बड़ा होगा, बड़ा होगा factorial, हाँ इतना बड़ा है factorial, देख लो ना पचास का, जो आप नहीं प्रिंट करा पाओगे कभी। आप हजार का भी देख सकते हो, इतना बड़ा होगा। पाइथन में ये भी रिजल्ट आपको मिल जाएगा। तो कितना भी बड़ा डेटा रहने दो, उससे कोई भी इशू नहीं। तो ये चीज factorial है। अब क्या करेंगे मालूम है आप? मुझे एक बात बताओ, मुझे ना पांच का factorial जानना है। फन वन में क्या डाला? पांच। एक काम करते हैं, इस फंक्शन का नाम फैक्ट रख दूं क्या? फैक्ट, हाँ तो फिर इधर भी फैक्ट चाहिए, सब हटा देता हूँ, बाद में वॉइड लिख देंगे, अभी फैक्ट लिखता हूँ। फैक्ट ये क्या रिसीव करेगा? पांच को। ये क्या भेज रहे हो? तो इधर मेमोरी तो होनी चाहिए जो पांच को रिसीव कर सके। चलो एन बना दिया, एन में क्या आ गया? फाइव। याद रखना, अभी आगे देखो, एन नाम के मेमोरी के अंदर आपने क्या स्टोर कराया हुआ है? पांच। मुझे एक बात बताओ, जनरली एक नॉर्मल factorial में कर क्या रहे हो आप? factorial किसका निकाल रहे हो? factorial ऑफ, यहां लिखता हूं या फिर ऐसे नहीं, हाँ मैं लिखता हूं फाइव का factorial निकालना है तो five into factorial of five minus one ना, फोर, फोर का ही इधर factorial ऑफ फोर पता चल गया, उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, आ गया रिजल्ट। यही चीज है ना। तो फाइव की जगह एन लिखो, n into fact of five की जगह एन लिखूं, एन में फाइव ही तो है, एन माइनस वन मिल गया ना हमें। क्या मिला? ये वन का factorial वन ही होगा, बस वन तक ही करना। तो आप अपने प्रोग्राम में देखो क्या लिखोगे, ध्यान देना। यदि एन के अंदर वन रहा तो फिर क्या रिटर्न कर दो, क्या रिजल्ट बोल दो? वन। रिजल्ट वन है, वन का रिजल्ट वन है, लेकिन इसके अलावा कुछ भी रहे तो मल्टीप्लाई करना, एल्स नहीं तो अभी तो फाइव है तो एल्स ही चलेगा। याद रखना इफ चलता है या तो एल्स चलता है, दोनों में से कोई एक चलता है, दोनों नहीं चलता। यदि एन में वन रहे तो ऊपर का कोड चले और वन ना रहे तो नीचे का कोड चले, दोनों में से कोई एक चले। इस बार कौन सा चलेगा, एल्स या इफ? आप बताओ। एल्स चलेगा क्योंकि एन में वन कहाँ है, फाइव है। एल्स में क्या लिखूंगा पता? रिटर्न भेज दो, वन मत भेजो, भेजो क्या ये लिख लूं क्या एज इट इज? हाँ लिख लेता हूं, n into fact of n minus one. बस ये रिजल्ट भेज दिया आपने, किसको दिया जानते हो?
रिटर्न होगा, यहाँ पे एक मेमोरी बना लो ना जो रिजल्ट को रिसीव कर सके, रिजल्ट आर नाम की एक मेमोरी बना लो। याद रखना फंक्शन काम कैसे करता है, फिर से ध्यान दो। जनरली होता क्या है, जब स्टार्टिंग से कंपाइलर आता है पंद्रह नंबर की लाइन पे एक आर नाम की मेमोरी बनाएगा, कोई बात नहीं। फिर उसके बाद सोलह नंबर की लाइन को पढ़ेगा तो इक्वल टू के राइट साइड को पहले चलाएगा। जनरली इक्वल टू के राइट साइड वाला कोड पहले चलता है, तो वो ऊपर निकल जाएगा, आर को छोड़ देगा, ऊपर जाएगा, सारी लाइन चलाएगा, कुछ करेगा, फाइव को लेके जाएगा साथ में, सारा काम करेगा, रिजल्ट लेके आएगा। फाइव का factorial मान लेते हैं वन ट्वेंटी, लेके आएगा और आर में डाल देगा। आर में वन ट्वेंटी आ चुका है, देखते हैं सच में आया क्या। प्रिंट एफ आर को प्रिंट करा दूं क्या, factorial is are, मतलब परसेंट डी, इस परसेंट डी की जगह क्या दिखना चाहिए, जो भी आर में होगा। देखते हैं ऐसा भी चलता है क्या। बिल्ड एंड रन कर, अरे हाँ वन ट्वेंटी आ रहा है। सोचो एक लाइन लिखी, अब ये लाइन एक्सप्लेन करूंगा ना, अभी तो लिखा है मैंने, मैं टेन लिख के देखता हूँ, छत्तीस लाख क्या है वो, हाँ अट्ठाईस हजार आठ सौ, याद हो जाएगा अभी मुझे भी, twenty eight thousand eight hundred हो गया। सोचो अब, लेकिन ये लॉजिक कैसे काम कर रहा है वो देखो। यहाँ पे मैं पांच ही रहने देता हूँ, ज्यादा नहीं। लॉजिक आप देखते रहना और मुझे बताना। सबसे पहले एन में क्या गया होगा, पहली बार बता दो। हाँ एन में क्या गया होगा, फाइव, बराबर, फन फैक्ट चला होगा, एन में गया होगा फाइव, इधर लिख दो, लिख दिया। यदि एन में वन है तो ये चलाओ, नहीं तो ये चलाओ। कौन सा चलाओ, ये या ये? एल्स, ठीक। रिटर्न कर दो, रिटर्न कर दो, भेज दो आर के पास। क्या भेज दो, एन इंटू एन कितना है, पांच, इंटू फैक्ट ऑफ पांच में से एक गए कितना, चार। तो कंपाइलर भेजने से पहले देखता अरे फिर से फैक्ट ऑफ, तो क्या करेगा, इतना पढ़ लेगा जब वो, तो वापिस से इधर आ जाए। आपने फंक्शन को ही तो कॉल किया है, दिख रहा है क्या, वापिस से ऊपर आएगा और एन में क्या डाल देगा जानते हो, चार। ये क्या चार है ना, ये डाल देगा। आपने यहाँ पे क्या लिखा, फैक्ट ऑफ फाइव, लेकिन यहाँ पे क्या है, फोर है। इस बार वो चार डालेगा इसके अंदर, तो एन में चार है। फिर चेक होगा क्या एन में वन है, नहीं चार है, एल्स चलेगा। रिटर्न, ध्यान देना, रिटर्न एन कितना है, चार इंटू फैक्ट ऑफ थ्री। और देखिएगा अरे फिर से फंक्शन कॉल हुआ, तो फिर तुरंत यहाँ पे पढ़ के इधर जाएगा ऊपर, फिर से जाएगा उसको चलाने के लिए। उसके बाद एन में वन आया क्या, नहीं अभी तीन आया ना। उसके बाद एल्स चलेगा, three into return, return word देख लो, return three into fact of fact of, और यहाँ पे लिख देता हूं मैं टू, factorial ऑफ टू। अब वापिस से factorial नाम का फंक्शन है और यहाँ पे टू आपने पास किया हुआ है, तो क्या होने वाला है, वापिस से ये फंक्शन कॉल होगा, कंपाइलर ऊपर जाएगा, एन नाम के वेरिएबल में क्या जाने वाला है, टू। क्या एन में वन है, नहीं टू है। फिर एल्स चलेगा, रिटर्न Two into fact of one. अब फिर कॉल होगा, लेकिन अब कौन सा चलेगा, इफ या एल्स? बोलो इफ। हाँ, इफ चला, एन में क्या है वन, रिटर्न कर दो, क्या क्या रिटर्न कर दो, वन। अब आके आप रुक जाओगे, नहीं तो बार बार चल रहे थे, आ गए रिटर्न वन। तो इसकी वजह से ये रिजल्ट आया ना, किसकी वजह से, इसकी वजह से, इतने पार्ट की वजह से ये रिजल्ट आया। तो ये रिजल्ट इससे रिप्लेस हो जाएगा, किससे, वन से। अब मुझे बताओ टू इंटू वन कितना, टू, रिटर्न टू किसको, इसको मिलेगा, इसी की वजह से नीचे आए थे ना आप। उसके बाद थ्री इंटू टू कितना, सिक्स, रिटर्न सिक्स किसको, इसको मिलेगा, इसकी वजह से नीचे आए थे सिक्स। सिक्स इंटू फोर कितना, ट्वेंटी फोर, रिटर्न ट्वेंटी फोर वो इसको मिलेगा। ट्वेंटी फोर इंटू फाइव कितना, वन ट्वेंटी, और ये कहाँ जाएगा आखिर में, वापिस इधर आएगा, इसकी वजह से आए थे, तो इसमें ट्वेंटी वन ट्वेंटी आ जाएगा, वही प्रिंट होगा। देखे जितना आप अंदर अंदर जा रहे हो उतना वापिस से आओगे, ऐसा है ये recursion, तुम्हें समझा? ऐसे का ऐसा लिखो इस प्रोग्राम को। हाँ, आप मुझे सिर्फ एक जवाब और दो, कौन से टाइप का डेटा है आपका? जनरली आपने रिटर्न कौन से टाइप का डेटा किया आर में, इंट टाइप का, वन ट्वेंटी तो इंट टाइप का है ना, इसीलिए इधर इंट लिखो। याद रखना जब आपके फंक्शन के अंदर रिटर्न वर्ड नहीं रहा तो वॉइड लिखना, और रिटर्न वर्ड रहा तो इंट लिखना, याद रखना। लिख लो इसे जल्दी। हाँ आ रहा। आपको ये समझ में आया? अच्छा आपसे एक सवाल है, मैं अगर आपसे ये बोलूं मुझे आ, पहले दस नंबर्स की एडिशन करनी है, write a program to add first ten numbers, first n natural numbers. Question ऐसा होता है जनरली, एन मतलब पांच दस कितने भी, तो दस नंबर्स को ऐड करना, दस प्लस नौ प्लस आठ या फिर one plus two plus three plus four से लेके दस तक करने ऐड कर सकते हो। सेम प्रोग्राम कैसे होगा बताओ? वेरी गुड, सही जवाब दिया तुमने कि मल्टीप्लीकेशन की जगह सिर्फ एडिशन कर दो और इस फंक्शन का नाम फैक्ट की जगह सम रख दो, सम रख दो और यहाँ पे भी लिख दो सम और यहाँ लिख दो सम इज, बस खत्म। नहीं अभी एक जगह और है, यहाँ पे बस प्रोग्राम खत्म, इतना ही हो गया। इसको रन कराता हूँ, देखते हैं पहले पांच नंबर ऐड होते हैं। हाँ फिफ्टीन आ रहा है, one plus two plus three plus four plus five कर लो आप। हाँ लेकिन रुको, यूजर से इनपुट लेता हूँ, प्रिंटफ एंटर अ नंबर, ये मैसेज पढ़ के यूजर एक नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, इसीलिए आप स्कैनएफ भी लिखो, स्कैनएफ लिखा ताकि यूजर एक नंबर एंटर करवा पाए, उस नंबर को रखवा देते हैं नम नाम की मेमोरी में। तो नम नाम की मेमोरी आपको बनानी पड़ेगी, रुको बना लेता हूँ नम नाम की मेमोरी।
बन गई। और नम नाम के मेमोरी को इसमें पास कर दो, बस ऐसा भी चलेगा। आपने नंबर एंटर करने को बोला यूजर से दस, तो नम नाम की मेमोरी में दस जाएगा, तो सम टेन माना जाएगा। यूजर अपने हिसाब से नंबर्स को ऐड कर सकता है। देखो ना, ये तो और अच्छा प्रोग्राम बन गया। एंटर अ नंबर टेन करूं, किया टेन, क्या आया, सम इज फिफ्टी फाइव। अरे दो बार हो गया क्या? हाँ, सम इज फिफ्टी फाइव हो गया ना, बस ऐसा ही है, इतना मतलब ज्यादा टफ नहीं है ये चीज, तो आप ऐसे भी करा सकते हो, देख लो। और अगर मैं हंड्रेड कर दूं तो भी आएगा हंड्रेड, सम इज फाइव जीरो फाइव जीरो हो रहा है ना, मतलब कितना भी बड़ा रहने दो। recursion का फायदा क्या है, कोड रिपीट रिपीटेडली चलते रहता है, ये उसका फायदा है। और जब आपको लगे सीक्वेंस की बात हो रही है तो आप ना recursion को यूज कर सकते हो। जब कोई सीरीज है, कुछ भी कराना है तो आप recursion का यूज करा सकते हो। recursion इसको ही बोलते हैं, जब एक फंक्शन अपने आप को कॉल करता है बार बार, उसको ही recursion बोला जाता है। मैंने तो ये आपको समझाया, मेन चीज तो ये आपके लिए समझना, देख रहे हो ये ये पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना, नहीं तो recursion किसी को समझता ही नहीं क्या है। लेकिन फंक्शन जब खुद को कॉल करता है बार बार, उसको ही recursion बोलते हैं। ये चीज आप याद रखो अच्छे से, ठीक है। हो गया ये, चलो अब और आगे चलते हैं। लेकिन एक नॉर्मल Factorial का प्रोग्राम कैसे बनेगा बताओ? Factorial विदाउट यूजिंग recursion, ये लॉजिक नहीं, ये तो बहुत आसान था। हटाया, slash star star slash, comment दे दिया, इसको भी कमेंट मार दूं, star slash star slash, comment देने के लिए ऐसा लिखना पड़ता है। स्लैश स्टार कहां तक देना है, स्टार स्लैश, बस कमेंट। वो लाइन रीडेबल नहीं है अब, ऐसा समझो आपने हटा दी अपने प्रोग्राम से। लेकिन क्या होता है, हटा देने के बाद फिर से कौन लिखते बैठेगा, इसलिए कमेंट देना ज्यादा सही होता है, कल को काम आएगी फिर से उठा लो। अब मैं आ, मुझे ना किसी भी नंबर का कैलकु ये निकालना Factorial, तो पहले मैसेज देना पड़ेगा, एंटर अ नंबर, प्रिंटफ। अरे ये लाइन हमारे पास थी, जाने दो, फिर से लिख लेता हूँ। प्रिंटफ एंटर अ नंबर, ये मैसेज पढ़ के यूजर एक नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, और आपने लिखा स्कैनएफ, यूजर जो भी एंटर करेगा उसे लग रखवा दिया जाए एक मेमोरी में एन नाम की, तो एन नाम की मेमोरी बनानी भी तो पड़ेगी अगर एन नाम की मेमोरी में रखवाना ही चाहते हो तो। चलो हो गया। उसके बाद क्या, उसके बाद मैं लिखता हूं यहाँ पे आ, जैसे कि फॉर लूप। फॉर लूप का काम होता है किसी भी कोड को बार बार चलाना। देखो मेरे पास एक तरीका है, आ, आई नाम की मेमोरी बना दी, यहां लिख देता हूं फॉर आई को शुरू किया जाए वन से, दे ध्यान देना, आई को ले जाया जाए।
n तक आई प्लस प्लस। मुझे बताओ अगर मैंने n में फाइव एंटर किया तो लूप कितनी बार चलेगा बताओ? पांच बार। कैसे? आई जब वन होगा तो, आई जब टू होगा तो, आई जब थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा। ये क्या आपने I is less than N तक लिखा हुआ है चलाने के लिए, लेस देन इक्वल टू भी लिखा है, तो इस तरीके से ये चीज हो गई। देख लो आपके सामने है पूरा। अब आई के वन होने पे लूप चलेगा, टू होने पे लूप चलेगा। एक काम करो, एक मेमोरी बना दो एस नाम की और उसमें रख दो वन। ये ना बहुत अच्छी चीज है, आप कभी भी याद रखना जब आपको बहुत सारी चीजों को, नंबर्स को ऐड करना हो या बहुत सारे नंबर्स को, सीरीज को मल्टीप्लाई करना होगा विदाउट recursion, तो आप ना एक मेमोरी बनाया करो एस नाम की, कोई भी नाम की, उसमें वन रखा करो। क्यों? यहाँ पे आप लिख सकते हो S equal to S into I, बस प्रोग्राम खत्म। आप बोलोगे कैसे, हमें समझाओ। ये देखो आई में कितना है वन, अंदर आए, एस में कितना है पढ़ो वन। मुझे बताओ वन इंटू वन कितना होगा? टू, वन ही होगा। वन इंटू वन वन होगा। एस की नई वैल्यू कितनी हो गई? वन। वन थी, नया वन हुआ। ओके ठीक है। उसके बाद अगली बार आई बढ़ के कितना होगा? टू होगा। टू इंटू एस कितना है? एस तो वन ही है। वन इंटू टू कितना? टू। एस की नई वैल्यू कितनी हो गई? टू। तो लिख दो एस की नई वैल्यू टू। याद रखना आगे से एस की वैल्यू टू है, वन नहीं है। अब आई बढ़ के कितना हुआ? थ्री। एस कितना है? अभी आपने बोला टू, टू इंटू और आई कितना है? थ्री, कितना हुआ? सिक्स। एस की नई वैल्यू सिक्स हो गई। ओके, ये कट करके सिक्स लिखो। आई बढ़ा फोर हुआ। उसके बाद आप लिखोगे आई कितना है? फोर इंटू एस कितना है? सिक्स। ये तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा। हाँ ट्वेंटी फोर, एस की नई वैल्यू ट्वेंटी फोर हो गई। ओके, फिर आई बढ़ के हो जाएगा फाइव। अब लिखा है एस है आपका ट्वेंटी फोर और आई है फाइव, ट्वेंटी फोर इंटू फाइव, ये तो वन ट्वेंटी हो गया। एस की नई वैल्यू हो गई वन ट्वेंटी। बस आप लूप के बाहर आ गए। प्रिंट करा दो ना एस को, प्रोग्राम खत्म हो गया कि नहीं? सिर्फ एक लाइन एस इक्वल टू वन लिखो और उसको लिख दो S equal to S. S equal to zero मत लिखना, क्या होगा उससे? सब जीरो हो जाएगा। कब लिखना जीरो जानते हो? एडिशन करते समय। एडिशन करते समय। क्यों एडिशन करते समय जीरो? क्योंकि अगर जीरो है ऐड करोगे तो जीरो प्लस आपका जो होगा, मतलब रिजल्ट सही आए। अब वन से ऐड करोगे तो बढ़ जाएगा ना, एक ज्यादा हो जाएगा। इसीलिए एस को जीरो इनिशियलाइज करना एडिशन रिलेटेड काम करते समय, और जब मल्टीप्लीकेशन या डिवाइड रिलेटेड काम है तो वन को यूज करो, किया वन को यूज। हाँ, एस को प्रिंट करा दो, ये चीज आप समझ सकते हो। परसेंट डी लिखो, कॉमा करके लिख दो जो भी एस में है, बस हो गया। इसको रन करते हैं। आ, मैं नंबर एंटर करता हूँ फाइव, वन ट्वेंटी आ रहा है, सही तो है, लेकिन इधर लिख दो ना फिर Factorial is, देखते हैं इसको चला के, एंटर अ नंबर 56, नहीं नहीं 10, छत्तीस लाख अट्ठाईस हजार, हाँ हो रहा है ना, हो गया ना। ये भी एक तरीका है, इसे भी लिख लो। मतलब इतना ही लॉजिक, इतना ही है, एक लाइन का ही लॉजिक है देखा जाए तो। कैसे काम कर रहा है वो भी आपको एक्सप्लेन करा के दिखाया। आपको फॉर लूप आना चाहिए, मैंने बोला है जनरली हर प्रोग्राम में फॉर लूप यूज किया जाता है या तो इफ एल्स यूज किया जाता है, इसीलिए फॉर लूप आपको आना ही चाहिए। फॉर लूप का कोई वीडियो चाहिए तो मुझे मैसेज करना, भेज दूंगा। फॉर लूप बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको जरूर देख लेना। हुआ आपके लिए एक क्वेश्चन है, write a C program to calculate power of a given number, power of a given number. अब मैं आपको बताता हूं मैं क्या चाहता हूं, आउटपुट स्क्रीन पे वो देखो। मैं ये चाहता हूं कि एक आउटपुट स्क्रीन है जहां पहला मैसेज दिखना चाहिए एंटर अ कोफिशिएंट। ये मैसेज पढ़ के यूजर एक कोफिशिएंट बताएगा, टू, एंटर अ पावर, अगर उसने बोल दिया कुछ भी अपने मन से फाइव, तो आना चाहिए power of a given number is, या फिर result is thirty two, two raise to five कितना होता है थर्टी टू। पावर अगर मैंने थ्री एंटर किया, three raise to three twenty seven, ऐसा करना। क्या करें, मतलब ये टू एंटर हुआ है तो two into two into two into two into two पांच बार होना चाहिए। इस पे डिपेंड करता है लूप कितनी बार चलेगा। वाई पे एक को एक्स में रखो, एक को वाई में रखो। लूप कितनी बार चलाना है, जितना वाई होगा, मतलब ये एक्स है तो ये वाई है, ऐसा समझे क्वेश्चन, समझे क्या पूछा? देखो प्रोग्राम, मतलब मैं आपसे ये बोल रहा हूं, ये लाइन तो कॉमन है, कॉपी, ये देखो file, new file, empty file, file save as power dot C, और यहां पे ये लिखता हूं गेट सी एच लिखता हूं और सेमी कोलन, और ये खत्म, ठीक है। Enter a number, enter a coefficient ना, और यहाँ पे लिखता हूं एंटर अ पावर, ठीक है, और यहाँ पे लिखता हूं एक को एक्स में रखते हैं, एक को वाई में रख, हाँ लेकिन मेमोरी बनानी पड़ेगी एक्स और वाई, तो एक एक्स एक वाई, ठीक है। हाँ अब लूप लगाता हूँ, कितनी बार लूप चलाना अभी बोलो, आपने बोला ना फॉर जितना आप पावर बोलोगे, पावर नौ बोल दोगे तो लूप नौ बार चले। फॉर I को शुरू किया जाए वन से, आई को ले जाया जाए वाई तक, आई प्लस प्लस, समझे? चलेगा नौ बार या पांच बार, जितना भी पावर होगा उतनी बार। लेकिन मल्टीप्लाई किससे करवाना है, एक्स से।
बराबर है। मैंने अभी आपको बोला था एस में वन रखवा दो, यहां लिखूं मैं एस इक्वल टू, और उसके बाद क्या अब आपका मल्टीप्लाई एक्स से हो रहा है, बराबर है, तो s equal to s into x लिख के देखते हैं होता है कि हमारा प्रॉब्लम, देखते हैं सॉल्व। मुझे एक बात बताओ आप लोग, ध्यान देना भी अच्छे से, एस में कितना है बोलो? वन है। एक्स में कितना है बोलो? टू। वाई में मान लेते हैं है पांच, टू रेस टू फाइव कर रहे हो आप। आ, सबसे पहले आई में वन है, अंदर आए s into x, s into x करना और एस में ही रखवाना है। एस कितना है पढ़ो? वन, वन इंटू एक्स कितना है? टू, क्या आएगा? टू। एस की नई वैल्यू कितनी हो गई? टू, लिख देता हूं। अगली बार आई बढ़ के कितना होगा? अरे आई नहीं लिखा क्या? हाँ आई, आ, पहली बार वन था, अगली बार आई कितना हो गया? टू। फिर से चला, एस कितना है? टू है, ये क्या टू, टू इंटू एक्स कितना है? टू, फोर होगा, नई वैल्यू फोर हो गई किसकी? इसकी नई, एस की नई वैल्यू फोर लिख दूं, फोर। उसके बाद आई बढ़ के थ्री होगा, थ्री। उसके बाद जैसे ही थ्री हुआ आ, क्या होगा? एस कितना है? फोर है, फोर इंटू और एक्स कितना है? टू, एट हो जाएगा। हाँ तो नई वैल्यू एट हो गई किसकी? एस की। फिर आई बढ़ के फोर होगा, फिर आ, एस का मल्टीप्लाई एक्स से करना है, एस आठ है एक्स दो है, सोलह हो जाएगा, एट इंटू टू सोलह, एस की नई वैल्यू हो गई सोलह। फिर आई बढ़ के पांच होगा, अब लास्ट बार चलेगा, फिर से एस इंटू एक्स करना है, एस सोलह है, सोलह इंटू टू बत्तीस। हाँ अब लूप के बाहर आ जाओ, एस को प्रिंट करा दो, हो गया ना टू रेस टू फाइव। देखोगे तो सेम है पिछला प्रोग्राम, बस आपने पिछली बार आई लिखा था, इस बार एक्स लिख रहे हो, सेम पिछला प्रोग्राम है, ध्यान दो। देखते हैं सच में ऐसा है क्या possible. Power of a given number is, result is, कुछ भी लिख, रिजल्ट इज परसेंट डी, इस परसेंट डी की जगह क्या दिखना चाहिए, जो भी एस में होगा। देख लेते हैं चला के, एफ नाइन कहाँ गया, दबा दिया मैंने। पावर लिखता हूँ थ्री रेस टू थ्री, हाँ ट्वेंटी सेवन सही तो है। मैं लिखता हूँ टू रेस टू नाइन, देखते हैं टू रेस टू नाइन ना दो सौ छप्पन नहीं पाँच सौ बारह होता है, टू रेस टू नाइन पाँच सौ बारह, फाइव ट्वेल्व सही है। टू रेस टू टेन होता है one thousand twenty four, one thousand twenty four, two raise to ten हो गया ना। आप देखोगे ना पिछला प्रोग्राम और ये प्रोग्राम सेम है, सिर्फ एक लाइन में थोड़ा चेंज है, बाकी एज इट इज प्रोग्राम, इतना बड़ा प्रोग्राम हमने बना दिया एकदम आसान तरीके से, हो गया।
समझा Power of Number का प्रोग्राम? बस ऐसे ही तो होते हैं। इसीलिए आप ये मत समझो टफ है, बहुत आसान है। मैंने जनरली आपको एरेज पढ़ाया होगा, याद है? एरे हो गया है हमारा, स्ट्रिंग्स हो गया है, स्ट्रिंग्स में पैलिंड्रोम और वो दोनों हो चुका है, रिवर्स स्ट्रिंग। उसके बाद मैंने आपको पूरा फाइल हैंडलिंग चैप्टर पढ़ाया, कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट्स पढ़ाया, स्टोरेज क्लासेस पढ़ाया, if else, while loop, switch case, for loop, उसके बाद स्टार्टिंग में प्रिंट अप, स्कैन अप, लगभग सारे टॉपिक्स हमारे कवर हुए हैं। एरेज भी पढ़ाया मैंने, two D array, one dimensional array, addition of two शायद बाकी होगा मेरे हिसाब से, टू डी एरे, उसको अगले लेक्चर में पढ़ाता हूँ। अभी है कुछ कुछ टॉपिक्स हैं, बाकी जो नए स्टूडेंट्स हैं वो सुबह आओ, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को सुबह आओ, मैसेज करना मुझे, मैं ग्रुप में ऐड कर लूंगा। हाँ, बाकी क्योंकि अगर आपको फॉर लूप वाइल लूप नहीं आता है तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है थोड़ी बहुत, इसलिए ध्यान रखो, थोड़ी अच्छी तैयारी करो। चलो फिर बाय सबको। हाँ पूछो।